सन्नी देओल की फ़िल्म गदर टू की गड्डी पर अब धीरे धीरे ब्रेक लग रहा है। जवान के आते ही चौदह दिनों में वर्ल्ड वाइड बॉक्स ऑफिस पर ऐसा कब्जा किया है कि अब तारा सिंह की गदर टू आगे बढ़ ही नहीं पा रही है। हफ़्ते में सनी देओल की गदर टू इतने पर सिमट गई। नमस्कार, मैं हूँ पारितोष कुमार, आप TD news पर फ़िल्म समीक्षा देख रहे हैं। इस वक्त बॉक्स ऑफिस पर जिन दो बड़ी फ़िल्मों की चर्चा है, वो है शाहरुख खान की जवान और सन्नी देओल की गदर टू। ये दोनों ही एक्शन ड्रामा फ़िल्में हैं। शाहरुख खान, नयनतारा की जवान एक तरफ़ जहाँ कम दिनों में बड़े बड़े रिकॉर्ड्स बना रही है तो वहीं गदर टू भी हार मानने के लिए तैयार नहीं है। गदर टू को सिनेमाघरों में लगे हुए इकतालीस दिन बीत चुके हैं। इंडिया में ये तो फ़िल्म अब भी लाखों में कमाई कर रही है, लेकिन वर्ल्ड वाइड अब सनी देओल की फ़िल्म का सफ़र खत्म होता हुआ नज़र आ रहा है। गदर टू साल 2001 में रिलीज़ हुई फ़िल्म गदर एक प्रेम कथा की सिक्वल है, जिसका निर्देशन अनिल शर्मा ने किया है। इस फ़िल्म से 22 साल के बाद सनी देओल, तारा सिंह और अमीषा पटेल सकीना बनकर लौटी हैं। दोनों की फ़िल्मों को ऑडियंस का भरपूर प्यार मिला है। गदर टू ने एक महीने में भी दुनिया भर में 600 करोड़ का आंकड़ा पार कर लिया था, लेकिन जैसे ही जवान रिलीज़ हुई, दुनिया भर में सन्नी देओल की फ़िल्म की कमाई धीरे धीरे कम होने लगी। बॉलीवुड हंगामा में छपी रिपोर्ट्स की माने तो गदर टू ने दुनिया भर में छह सौ चौरासी करोड़ की टोटल कमाई की है। इंडिया में तो गदर टू की कमाई से उतार चढ़ाव आ रहा है, लेकिन पिछले पाँच दिनों से दुनिया भर में कमाई का आंकड़ा छह सौ चौरासी करोड़ का ही है। ऐसे में यही अंदाज़ा लगाया जा रहा है कि वर्ल्ड वाइड फ़िल्म की कमाई का आंकड़ा अब नहीं बढ़ेगा। दुनिया भर के मुकाबले भारत में सनी देओल और Ameesha Patel starrer film Gadar two को दर्शकों का बहुत प्यार मिला। इस फ़िल्म ने ओवरसीज महज पैंसठ दशमलव चौंसठ करोड़ के आसपास की कमाई की है। गदर टू ने वर्ल्ड वाइड कमाई के मामले में जिन फ़िल्मों को पीछे छोड़ा है, उसमें अक्षय कुमार की ओ my God two, Ranveer Singh, Alia Bhatt की रॉकी और रानी की प्रेम कहानी, अजय देवगन की भोला और सलमान खान की किसी का भाई, किसी की जान सहित रजनीकांत का फ़िल्म जेलर भी शामिल है। फ़िल्मों से जुड़े तमाम अपडेट्स के लिए आप हमारे साथ बने रहें और सब्सक्राइब करें TD news बिहार। नमस्कार।